Hello everyone, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे। आज मैं आप सभी के लिए करियर रीडिंग लेकर के आई हूँ। हम देखेंगे आपके आने वाले जो थ्री मंथ्स हैं, आपका करियर कैसा रहेगा, क्या चेंजेस आ रहे हैं आपके लिए, और यूनिवर्स की तरफ से, हमारे प्यारे एंजल्स की तरफ से आपके लिए क्या गाइडेंस है, क्या मैसेजेस हैं, हम सब देखेंगे फ्रेंड्स। ये आप सभी की रिक्वेस्ट थी कि मैं करियर के लिए रीडिंग करूं, तो इसीलिए मैं ये रीडिंग लेकर के आई हूँ फ्रेंड्स। ये टाइमलेस रीडिंग है, जब भी आप ये देखेंगे रीडिंग, उससे आगे के जो थ्री मंथ्स होंगे ये रीडिंग्स उन पे अप्लाई होगी। तो आप जब भी देख रहे हैं, आप उसके आगे के थ्री मंथ्स इस रीडिंग के लिए एप्लीकेबल होंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग। एक्वेरियस कुंभ राशि कैसे रहेंगे नेक्स्ट थ्री मंथ्स करियर के लिहाज से? Thank you, thank you angels, thank you spirit guide, thank you Shiv Baba. Ten of pentacles first card है हमारे पास। Thank you, thank you angels, thank you Shiv Baba, thank you spirit guide, thank you. Aquarius कुंभ राशि करियर कैसा रहेगा next three months? Death, the world, okay. King of Pentacles, beautiful. Ace of Wands, correct, okay. Mm-hmm. Yes, Eight of Wands, okay. Bottom of the deck है Ace of Swords, clarity, success, options, okay. चलिए आपके लिए देख लेते हैं मूनोलॉजी से भी। एक्वेरियस कुंभ राशि, thank you angels, thank you spirit guide, thank you Shiv Baba. Next three months career के लिए क्या मैसेज है, क्या मैसेज देना चाहेंगे? The energy is gaining momentum, waxing moon. Okay, bottom of the deck है the end of a tough cycle approach, full moon in Capricorn. मैं ये भी रखना चाहूँगी।
Thank you, thank you, thank you angels, thank you spirit guide, thank you Shiv Baba. क्या मैसेज देना चाहते हैं आप? ओके, फन कार्ड निकला है, मैन होल्डिंग अ हार्ट, और बॉटम ऑफ द डेक है door to personal healing and happiness. मैं ये भी लेना चाहूँगी। Thank you. ओके, कुंभ राशि एक्वेरियस फ्रेंड्स, यहाँ पे जो आपके कार्ड्स निकले हैं बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड्स निकले हैं, आप ही के सामने मैंने शफल करे हैं। देखिए, ये जो वक्त है, आप कुछ डिसीज़न लेने का वक्त है, कुछ डिसीज़न ले रहे हैं, डिसाइड कर रहे हैं, क्लैरिटी मिल रही है आपको, और आने वाले थ्री मंथ्स जो हैं उन पे वो एक्शन हो रहा है। देखिए, सबसे पहली बात मैं करूँगी डेथ कार्ड के साथ, ठीक है। डेथ कार्ड के नीचे ही एस ऑफ वॉन्ड्स का भी कार्ड है, तो डेफिनेटली यहाँ पे कुछ चीज़ें आपके करियर में ख़त्म हो रही हैं, ठीक है। कोई साइकिल ख़त्म हो रहा है, फिनिश हो रहा है, और कोई न्यू स्टार्ट यहाँ पे हो रहा है। ओल्ड पैटर्न्स, ओल्ड चीज़ें सब क्लोज हो रही हैं और एक न्यू फ्रेश न्यू स्टार्ट हो रहा है एनर्जेटिकली पैशनेट के, पैशन के साथ, ठीक है। बहुत ही पैशनेट बिगनिंग हो रही है आपके करियर में। कुछ देखिए, सब लोगों के लिए तो नहीं हो सकता है, कुछ लोगों के लिए हो सकता है। अपनी अपनी एनर्जी के अकॉर्डिंग इस रीडिंग को लीजिएगा। आप जिस जिस जगह पे जिस जिस तरह से काम कर रहे हैं, क्योंकि हर कोई, मैं अगर कहूँ तो हर कोई एक बहुत उस पोजीशन पे नहीं जा सकता है, ठीक है। तो आप जिस जिस लेवल के अकॉर्डिंग काम कर रहे हैं उस उस लेवल के अकॉर्डिंग ही अपनी प्रोग्रेस को यहाँ पे देख सकते हैं। लेकिन ये बात थाउजेंड परसेंट श्योर है कि जो भी आप काम कर रहे हैं, अगर क्योंकि करियर के लिहाज से अगर आप रीडिंग देख रहे हैं तो डेफिनेटली आप कुछ ना कुछ तो कर ही रहे हैं। जो भी कर रहे हैं उसमें आप प्रोग्रेस कर रहे हैं, आने वाले थ्री मंथ्स में आगे ही बढ़ रहे हैं। और येस, यहाँ पे एक बहुत बड़ा ट्विस्ट इन टर्न मैं यहाँ पे देख रही हूँ, वो क्या है? जो भी कुछ आप कर रहे हैं, हो सकता है जो लोग यहाँ पे जॉब कर रहे हों वो अपना खुद का काम, कोई बिजनेस स्टार्ट करें, कुछ भी कर सकते हैं। और जो लोग यहाँ पे बिजनेस कर रहे हैं, हो सकता है कि वो लोग जो हैं कोई अलग तरह का बिजनेस में कुछ चेंज ला सकते हैं, या कुछ यहाँ पे चेंज चल रहा है बेसिकली जो, क्योंकि यहाँ पे आ, मुझे एस ऑफ वॉन्ड्स से एक रिबर्थ की एनर्जी, कुछ आइडिया आना आपके दिमाग में, या अगर पहले कोई आइडिया आप, आपके माइंड में था तो इस वक्त आप उसे इम्प्लीमेंट करते हुए नज़र आ रहे हैं। कुछ यहाँ पे एक मैं कहूँगी वो रिस्क अपनी तरफ से लेते हुए यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। और यहाँ मैं कहूँगी अगर आप कोई रिस्क ले रहे हैं करियर के रिगार्डिंग तो वो रिस्क लेना भी चाहिए, क्योंकि ये आपका समय चल रहा है, बहुत ही ब्यूटीफुल समय है। टेन ऑफ पेंटी टेन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है, उसके साथ ही किंग ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है और साथ ही साथ वर्ल्ड कार्ड और एट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। एक साइकिल आपका क्लोज हो रहा है, ठीक है। चीज़ें पीछे छोड़ करके आप न्यू स्टार्ट कर रहे हैं, न्यू स्टार्ट करने के लिए बिल्कुल तैयार हैं करियर में। और yes, the energy is gaining momentum, आगे बढ़ रहे हैं आप, ठीक है। आपकी एनर्जीज बढ़ रही हैं, आप करियर में गेन ही कर रहे हैं, आप नीचे नहीं जा रहे हैं। अगर कहीं ना कहीं वैसा ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपको दिखाई नहीं दे रहा हो जो भी आप कर रहे हैं। अगर इन केस ऐसा है आपकी लाइफ में कि आपको नहीं पता चल रहा है कि आप ग्रो कर रहे हैं या कुछ ऐसा आपको कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, बिलीव मी आने वाले समय में आपको ये दिखाई देगा, क्योंकि यहाँ पे the end of tough cycle approach यहाँ पे आया है और यहाँ पे द वर्ल्ड की भी एनर्जी है, डेथ की भी एनर्जी है। डेफिनेटली जो, डेफिनेटली जो भी कुछ टफ साइकिल्स या मैं कहूँगी कुछ चीज़ें ऐसी जो आपको पसंद नहीं थी, यहाँ पे कुछ चेंज है, शिफ्ट हो रहा है आपकी लाइफ में, ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, कुछ नए सिरे से आप स्टार्ट करते हुए यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। बहुत ही स्ट्रॉन्ग वाइब्स आ रही हैं क्योंकि डेथ के साथ ही एस ऑफ वॉन्ड्स की भी एनर्जी है। तो बस वो चीज़, अब जो भी चीज़ आप स्टार्ट करेंगे, जो भी चीज़ आप न्यू यहाँ पे आइडियाज़ इम्प्लीमेंट कर रहे हैं या जो भी कर रहे हैं, वो आपको बहुत स्टेबिलिटी देने वाली है। आपके फाइनेंसेस बहुत स्ट्रॉन्ग होने वाले हैं, आपको बहुत रिस्पेक्ट मिलेगी। अगर आप लोग यहाँ पे प्रमोशन की भी वेट कर रहे थे तो बिलीव मी, अगर आपको ऐसी उम्मीद नहीं थी कि नहीं ये नहीं हो पा रहा है या नहीं होगा, तो वो भी आपके लिए आ रहा है। करियर के करियर के रिगार्डिंग आपको कोई सडन कोई इम्पोर्टेंट गुड न्यूज़ भी कहीं से मिल सकती है। और ये यहाँ पे द वर्ल्ड की एनर्जी है, तो इंटरनेशनल लेवल पे काम करना, कोई जॉब मिलना, कोई ऑफर मिलना या आपका जाना करियर के रिगार्डिंग हो सकता है। और मैन होल्डिंग अ हार्ट और door to personal healing and happiness, यहाँ पे मैं कहूँगी अगर कुछ पर्सनल इश्यूज़ भी आपके चल रहे थे, यहाँ पे हो सकता है कुछ लोगों के कुछ पर्सनल इश्यूज़ भी चल रहे हों, तो जब हम किसी अपने पर्सनल लेवल पे जा कर के अगर हम कहीं स्टक हो जाते हैं तो हम उन उस वजह से भी आगे ग्रो नहीं कर पाते हैं, क्योंकि हमारी एनर्जीज कहीं ना कहीं किसी तरीके से डिस्टर्ब होने लग जाती हैं, ब्लॉक्ड होने लग जाती हैं। तो वो जो एक आ, मैं कहूँगी न्यू बिगनिंग के लिए हम ओपन नहीं हो पाते हैं, तभी आपके लिए यहाँ पे डेथ कार्ड की एनर्जी है और यहाँ पे हीलिंग की भी एनर्जी है। यहाँ पे आपका जो भी मैं कहूँगी पूरा ट्रांसफॉर्मेशन चल रहा है। अगर मैं कहूँ यहाँ पे आपके करियर के रिगार्डिंग, उसके साथ ही साथ मुझे आपकी ऑल ओवर लाइफ के बारे में यहाँ पे पता चल रहा है कि पूरी लाइफ टर्न हो रही है आपकी।
आपकी पूरी लाइफ यहाँ पे ट्रांसफॉर्म हो रही है, चेंज हो रहा है, सब कुछ बदलाव हो रहा है यहाँ पे, और आप एक साइकिल को ख़त्म कर रहे हैं। और यहाँ पे हीलिंग भी आपके लिए प्रोवाइड की जा रही है। और हीलिंग यहाँ पे आपके हार्ट की हीलिंग, कोई पर्सन हो सकता है आपको सपोर्ट करे, कोई पर्सन ऐसा आपकी लाइफ में आ सकता है या आ सकती हैं जो आपको सपोर्ट करे। अब आप कहेंगे कि करियर में ये हार्ट का हील होना कुछ समझ नहीं आया, तो हार्ट चक्रा जो हमारा होता है वो हमारी ब्लेसिंग्स रिसीव करने के लिए होता है। अगर हमारा हार्ट चक्रा ब्लॉक्ड है तो हम अपनी लाइफ के किसी भी एरिया में ब्लेसिंग्स रिसीव नहीं कर पाते, ना हम वो चेंज को एक्सेप्ट कर पाते हैं। तो उसके लिए आपके हार्ट चक्रा का हील होना और ओपन होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको किसी तरह के कि पास्ट में कोई स्ट्रेस था, एंग्जाइटी थी, टेंशन था या कुछ भी था अगर, तो यहाँ पे उस चीज़ की हीलिंग होती हुई नज़र आ रही है। यहाँ पे स्पिरिट बता रहे हैं डोंट वरी, आपका हार्ट हील हो रहा है, वो हीलिंग प्रोवाइड की जा रही है, तभी आपके लिए वो हैप्पीनेस, वो खुशियों का दरवाज़ा भी खुल रहा है। देख रहे हैं आप, तभी आपके लिए ये अपॉर्चुनिटी भी आ रही है, तभी आप ये साइकिल कंप्लीट कर पा रहे हैं, तभी आप इस ट्रांसफॉर्मेशन को एक्सेप्ट कर पा रहे हैं और एक न्यू एक स्टार्ट कर रहे हैं, पैशन स्टार्ट कर रहे हैं। तो डेफिनेटली ये जो भी आप कर रहे हैं ये बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जी है। अगर मैं कहूँ तो देखिए ये बहुत हाई लेवल के कार्ड्स यहाँ पे देखने को मिलने मिल रहे हैं, लेकिन आप लोग अपने अपने जिस जिस जगह पे आप हैं उसकी अकॉर्डिंग अगर आप देखेंगे तो आप, मैं कहूँगी, ग्रो कर रहे हैं, प्रोग्रेस हो रही है आपकी, और जो भी चीज़ें अभी चल रही हैं बिल्कुल चेंज होने वाला है आपकी लाइफ में, आपके करियर में सब बदलने वाला है। आप एक टफ साइकिल को क्लोज करके एक न्यू साइकिल स्टार्ट करने वाले हैं अपने करियर के रिगार्डिंग भी बहुत कुछ चेंज होने वाला है और उस चेंज को आपको खुले दिल से एक्सेप्ट करना है और एक न्यू पैशनेट शुरुआत करनी है, अपने में वो फायर को जगा के रखना है। बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जी है, बहुत ही ब्यूटीफुल। डोंट वरी, आप नीचे नहीं जाएंगे, आप ग्रो ही कर रहे हैं, आगे ही बढ़ रहे हैं। बहुत जो आप डिज़र्व करते हैं एक्चुअल में आप उस पोजीशन पे और उस लेवल पे जा रहे हैं। वेरी ब्यूटीफुल रीडिंग, यस। और इस वक्त पे ट्रैवल भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है, हो सकता है आप लोग बहुत ट्रैवल करें इस वक्त में। और यहाँ पे मैं देख रही हूँ आपको पूरा अपने फैमिली का सपोर्ट मिलता हुआ भी नज़र आ रहा है। फैमिली भी बहुत सपोर्टिव रहेगी आपकी, आपको पूरा सपोर्ट करेंगे। ये जो भी चीज़ें चल रही हैं आपके करियर के रिगार्डिंग, फैमिली आपकी सपोर्ट बहुत करेगी आपको। बहुत ही ब्यूटीफुल रीडिंग है एक्वेरियस ये आपकी। अ, अगर आपको इससे कोई भी मैसेज मिला हो कोई भी गाइडेंस मिली हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। देखिए, जब हमें कहीं से गाइडेंस मिलती है, ये डिवाइन की तरफ से गाइडेंस आपको प्रोवाइड की जा रही है, तो अगर आप लाइक या कमेंट अगर करते हैं तो वो एक डिवाइन को एक ग्रैटिट्यूड होता है, ठीक है, उनको थैंक यू होता है कि आप उनको थैंक यू बोल रहे हैं। तो वो एक होता है ना इक्वल गिव एंड टेक होना, तभी आपको इतने अच्छे अच्छे मैसेजेस भी मिलते हैं। तो प्लीज़ अगर आपको कोई भी गाइडेंस मिले, कोई भी मैसेज मिले इस रीडिंग से, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much for watching my video. God bless you all. Bye bye.